सब्सक्राइब करिए हमारा channel Annu gk tutorial. Latest video notification के लिए इस बेल आइकन को दबाएं। हेलो दोस्तों, स्वागत है आपके अपने चैनल अन्नू gk tutorial में। इस वीडियो में जीके के टॉप 20 वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को देखने जा रहे हैं, जो कि आपकी हर एग्जाम के लिए वेरी इंपॉर्टेंट है। सो इस वीडियो को बिना स्किप किए पूरा देखते रहें। चलते हैं आज के फर्स्ट क्वेश्चन पर। भारत तथा चीन के बीच सीमा बनाने वाली रेखा है। राइट आंसर मेक मोहन रेखा। रेड क्लिफ रेखा दोस्तों ये भारत तथा पाकिस्तान के बीच सीमा बनाने वाली रेखा है। डुरंड रेखा ये अफगानिस्तान तथा पाकिस्तान के बीच सीमा बनाने वाली रेखा है। मैनिनोट रेखा ये फ्रांस तथा जर्मनी के बीच बनाने वाली रेखा है। चारों ही वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, चारों ही आपको याद रखना है। दोस्तों मैं जितने क्वेश्चन आपके लिए लेके आई हूँ उनमें से किसी भी क्वेश्चन का आंसर आपको पता है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तुर्की का राष्ट्रीय खेल क्या है? राइट आंसर कुश्ती। एंड तीरंदाजी भूटान का राष्ट्रीय खेल है। क्रिकेट ऑस्ट्रेलिया का राष्ट्रीय खेल है। एंड फुटबॉल रूस का राष्ट्रीय खेल है। दोस्तों इससे क्वेश्चन हर बार एग्जाम में पूछे जाते हैं। सो ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दोस्तों, ये भी आपको याद रखना है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। ढींग एक्सप्रेस क्या है? राइट आंसर सी हिमा दास का मुंह बोला नाम। दोस्तों ये हिमा दास का निकनेम है ढींग एक्सप्रेस। हिमा दास आसाम की रहने वाली हैं। इनके कोच का नाम निपोन दास है। एंड दोस्तों हिमा दास ने I A A F world under 20 athletics championship की 400 मीटर दौड़ स्पर्धा में स्वर्ण पदक जीतने वाली प्रथम भारतीय महिला खिलाड़ी है। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, ये भी आपको याद रखना है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। निम्नलिखित में से कौन सा देश अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट नहीं खेलता है? राइट आंसर रूस। एंड दोस्तों जापान भी अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट नहीं खेलता है। ये दोनों ही आपको याद रखना है दोस्तों, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। ऑन कंप्यूटर को रीस्टार्ट करने को क्या कहते हैं? राइट आंसर वार्म बूटिंग। दोस्तों जैसे आप कंप्यूटर पे वर्क कर रहे हो, वर्क करते करते आपको जो कंप्यूटर है वो हैंग होने लगता है, फिर उसी कंप्यूटर पर वर्क करने के लिए आप उसे रीस्टार्ट करते हो, तो उसी रीस्टार्ट को वार्म बूटिंग भी कहते हैं। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, ये आपको याद रखना है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर।
निम्नलिखित में से सबसे बड़ा और सबसे महंगा कंप्यूटर कौन सा है? राइट आंसर सुपर कंप्यूटर। दोस्तों, सुपर कंप्यूटर एक साथ मल्टीपल वर्क को कर सकता है, इसलिए इसे सबसे शक्तिशाली कंप्यूटर भी कहते हैं। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। हाल ही में एवरेस्ट पर चढ़ने वाले पहले नेत्रहीन एशियाई व्यक्ति कौन है? राइट आंसर झोंग होंग। चीन के रहने वाले दोस्तों ये ये पहले एशियाई के पहले नेत्रहीन व्यक्ति हैं एंड विश्व के तीसरे नेत्रहीन व्यक्ति हैं झोंग होंग। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। अमीर खुसरो किस शासक के दरबारी कवि थे? राइट आंसर अलाउद्दीन खिलजी के। दोस्तों, अमीर खुसरो इन्होंने अपने आप को हिंदुस्तान का तोता भी कहा था एंड ये पटियाला कासगंज उत्तर प्रदेश के रहने वाले थे। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, हर बार इससे एग्जाम में पूछे जाते हैं। चलते नेक्स्ट क्वेश्चन पर। स्वतंत्र भारत के राष्ट्रीय ध्वज का डिजाइन किसने बनाया था? राइट आंसर है पिंगली वेंकैया ने बनाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत की प्रथम महिला लोकसभा अध्यक्ष कौन है? Right answer Meira Kumar. And Kiran Bedi दोस्तों ये प्रथम महिला आईपीएस है। स्नेहलता श्रीवास्तव ये प्रथम महिला महासचिव है एंड राजकुमारी अमृत कौर ये प्रथम महिला केंद्रीय मंत्री है। चारों ही वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दोस्तों, ये चारों ही आपको याद रखना है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। प्रतिवर्ष विश्व जनसंख्या दिवस निम्न में से किस दिन मनाया जाता है? राइट आंसर 11 जुलाई। 1 जुलाई को दोस्तों डॉक्टर दिवस मनाया जाता है। 6 जुलाई को जूनोसिस डे मनाया जाता है। दोस्तों जूनोसिस, जूनोसिस क्या होता है? ये एक संक्रामक रोग है जो कि जानवरों से इंसान में फैलता है। तो इसका जो पहला जो टीकाकरण है ये लुइस पास्चर जो फ्रांस के जीव विज्ञान जो थे उन्होंने बनाया था, तभी से उसकी रोकथाम के लिए ये जूनोसिस डे 6 जुलाई को मनाया जाता है। और 29 जुलाई को दोस्तों ये इंटरनेशनल टाइगर डे मनाया जाता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। और दोस्तों ये चारों ही आपको याद रखना वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे अपने।
जीवाणु के खोज किसने की? जीवाणु की खोज दोस्तों ये ल्यू वैन हॉक ने की थी 1682 में। इन्होंने इसे पहली बार देखा था एंड इन्होंने अपने जो बनाए गए जो सूक्ष्मदर्शी से जीवाणुओं को पहली बार ये दांतों की जो खुरचन होती है दोस्तों उसमें देखा था, तो उन्होंने इसे फिर इसको सूक्ष्म जीव नाम रखा था। तभी से ल्यू वैन हॉक को जीवाणु विज्ञान के पिता भी कहा जाता है। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, याद रखना है आपको। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। पार्सक इकाई है, राइट आंसर दूरी। एंड समय की इकाई दोस्तों सेकंड है। ध्वनि की तीव्रता की इकाई डेसिबल है एंड शक्ति की इकाई अश्व शक्ति है। चारों वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दोस्तों, इससे एग्जाम में पूछे जाते हैं, ये आपको याद रखना है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। डेंड्रोलॉजी का संबंध है, right answer B and C, वृक्षों का अध्ययन एंड झाड़ियों का अध्ययन। दोस्तों ये दोनों का अध्ययन डेंड्रोलॉजी में किया जाता है एंड पुष्पों का अध्ययन एंथोलॉजी में किया जाता है। ये तीनों ही आपको याद रखना है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। भारत में दक्षिण से सबसे दूरस्थ कौन है? दोस्तों सबसे दूरस्थल जो है इसका नाम जो है ये इंदिरा पॉइंट है। एंड दोस्तों इसका नाम इंदिरा पॉइंट ये हमारी जो प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी के नाम पर इसका नाम रखा गया था। एंड इसका जो नाम, जो पहला जो नाम था उसका नाम था ला ही चिंग, ला ही चिंग। इसका जो पूर्वोत्तर नाम था दोस्तों, पहला जो इसका नाम था ला ही चिंग Pygmalion and Parsons point, इसका जो पूर्वोत्तर नाम था। एंड इनका जो नाम है ये twenty one Feb nineteen forty nine में इसका नाम बदलकर इंदिरा पॉइंट रखा गया। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, याद रखना है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। भारत में कितने राज्य समुद्री तट रेखा में हैं? राइट आंसर है नाइन। उन राज्यों का नाम है गुजरात, कर्नाटक, महाराष्ट्र, गोवा, केरल, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, उड़ीसा, पश्चिम बंगाल। तो ये उन राज्यों का नाम है जो कि समुद्र तट रेखा में है। चलते नेक्स्ट क्वेश्चन पर।
निम्नलिखित राज्यों में से कितने किससे होकर कर्क रेखा नहीं गुजरती है? राइट आंसर है उत्तर प्रदेश। एंड किन किन राज्यों से कर्क रेखा गुजरती है उन राज्यों का नाम है गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, झारखंड, छत्तीसगढ़, त्रिपुरा, मिजोरम एंड पश्चिम बंगाल। आठ राज्यों से होकर कर्क रेखा गुजरती है। तो वन वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, आपको याद रखना है। चलते नेक्स्ट क्वेश्चन पर। किस सिंधुकालीन स्थल में से एक ईंट की बिल्ली का पीछा करते हुए कुत्ते के पंजों का निशान मिला है? इसका राइट आंसर है चन्हुदड़ो। दोस्तों चन्हुदड़ो में आ, इसका जो निशान मिला है एंड ये चन्हुदड़ो ये सिंधु नदी के तट पर स्थित है एंड ये पाकिस्तान में स्थित है एंड इसको जो खोज करता है एम एन मजुमदार है। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। लिखित में से कौन सी फसल हड़प्पा कालीन लोगों का मुख्य खाद्यान्न नहीं था? सो, दोस्तों इसका राइट आंसर है चावल, इनका मुख्य खाद्यान्न नहीं था। जौ और गेहूं इनका मुख्य खाद्यान्न था। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, इससे हर बार एग्जाम में पूछे जाते हैं, सो ये आपको याद रखना है।